संत निरंकारी सत्संग भवन ठाकुर द्वारा तहसील इंदौरा में तेरह मई को सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी की याद में समर्पण दिवस समागम मनाया गया, जिसमें मुख्य अतिथि संत निरंकारी ब्रांच हाजीपुर के महात्मा सरवन सिंह जी ने मधुर प्रवचनों से की और उन्होंने आई हुई सात संगतों को निहाल किया। समागम में तकरीबन 600 महापुरुषों ने भाग लिया। उन्होंने सात संगतों को संबोधित करते हुए कहा कि सतगुरु बाबा जी ने 36 वर्षों तक निरंकारी मिशन का नेतृत्व किया है। 13 मई 2016 को वो ब्रह्मलीन हो गए। सतगुरु बाबा जी ने विश्व शांति और सार्वभौम भाईचारे की स्थापना के सपने को पूरा करने के लिए अपने संपूर्ण जीवन को समर्पित कर दिया। बाबा जी प्रेम, दया और सहनशीलता के प्रतीक थे। बाबा जी के जीवन और शिक्षाओं से अनगिनत भक्तों को अपना आशीर्वाद दिया गया। ब्रह्म ज्ञान की दात देकर मुक्ति का मार्गदर्शन भी किया गया। बाबा जी ने रक्तदान शिविर लगवाने की उचित व्यवस्था की। निरंकारी मिशन का विश्व में रक्तदान में पहला स्थान है। वृक्षारोपण का संदेश भी दिया गया ताकि प्रदूषण और ग्लोबल वार्मिंग से बचाव हो सके। बाबा जी ने सफ़ाई अभियान भी चलाया, जिसमें रेलवे स्टेशनों, सरकारी दफ्तरों, बड़े बड़े शहरों व गाँव की सफ़ाई करवाई गई, जिनसे स्वच्छ भारत अभियान में निरंकारी मिशन का पूर्ण योगदान रहा है। बाबा जी मानवता के मसीहा थे। उन्होंने संत निरंकारी मिशन के प्रसार को जन जन तक पहुँचाने की मुहिम को तेज किया। एक बार बाबा जी समागम में सेवा कर रहे थे। राजमाता जी और बाबा गुरबचन सिंह जी रिहायशी टेंटों में दर्शन देने आए बाबा हरदेव सिंह भी वहां मौके पर पहुंच गए। सेवा दल के महापुरुषों ने अंदर नहीं जाने दिया। बाबा जी एक लाइन में खड़े हो गए। चाहते तो अपनी पहचान बताकर अंदर जा सकते थे कि मैं उनका बेटा हूँ। बाबा जी ने गुरसिक्खी को आगे रखा। बाबा जी पूर्ण रूप से मिशन के लिए समर्पित थे। हमें भी अपने मिशन के प्रति समर्पित रहना चाहिए। इस मौके पर बहन सरोज जी ने सुंदर रचना से और बहन रेणु ने सुंदर कविता से आशीर्वाद लिया। ब्रांच मुखी मास्टर सुरेश चौहान ने आई हुई सात संगतों को तहे दिल से धन्यवाद किया। समागम के बाद सात संगतों ने लंगर भी ग्रहण किया। इंदौरा से गगन ललगोत्रा।
You are watching News India Live TV. Subscribe our channel for latest news and updates and don't forget to press bell icon for latest notifications.